नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel important MCQ by SANDEEP में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम पूर्व Ctet परीक्षाओं में पूछे गए अति महत्वपूर्ण 100 वन लाइनर प्रश्नोत्तरों का संग्रह लेके आए हैं, जिसको मैं दो पार्ट में कवर करने वाला हूँ। part 1 ये है, दूसरा पार्ट अभी आने वाला है। दोस्तों ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Ctet परीक्षा भी एकदम नज़दीक आ चुकी है और deled 2nd sem की परीक्षाएं भी बहुत नज़दीक आ चुकी हैं। तो जो भी अभ्यर्थी deled 2nd sem की परीक्षा दे रहे हैं या देने वाले हैं और Ctet का फॉर्म जिन लोगों ने भर के रखा हुआ है वो इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखें और इसका दूसरा पार्ट भी जल्दी अपलोड करने वाला हूं। दोस्तों ये सारे क्वेश्चन जितने भी मैंने इसमें लिए हूं वो सब आप एकदम रट लीजिए। वन वन लाइन के क्वेश्चन है, आप एकदम अच्छे से रट लीजिए। अगर इस कोई भी क्वेश्चन आपके Ctet या deled 2nd sem में मिल जाए तो आप गलत मत कीजिएगा प्लीज़। ये वीडियो जरूर पूरा ध्यान से देखिए। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटे का निशान जरूर दबा दीजिए ताकि आने वाले सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले मिल जाए। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज का पहला प्रश्न है, द्वितीयक जड़ का उदाहरण क्या है? द्वितीयक जड़ का उदाहरण है घास। अगला प्रश्न है, सब्जी के रूप में प्रयुक्त होने वाला आलू क्या है? आलू जो है वो क्या है? वो तना है। आगे बढ़ते हैं, कली का छोटा भाग छोटी पत्ती की भांति दिखाई देता है, वह क्या कहलाता है? वो बाह्य दल कहलाता है। याद रखिएगा, कली का छोटा भाग छोटी पत्ती की भांति दिखाई देता है, वह बाह्य दल कहलाता है। अमरबेल किसका उदाहरण है? परजीवी जड़ का उदाहरण है। किसकी जड़ें खाई जाती हैं? गाजर, मूली, शकरकंद। फूलों की संरचना को ध्यान से देखने पर अंडाशय के अंदर छोटी-छोटी गोल संरचनाएं पाई जाती हैं। ये क्या होती हैं? ये बीजांड होती हैं। पत्तियों पर शिराओं द्वारा बनाए गए डिजाइन को किस नाम से जाना जाता है? तो उन्हें जाना जाता है शिरा विन्यास के नाम से। क्वेश्चन भी ध्यान से देखिए और आंसर भी ध्यान से सुनिए। पत्तियों द्वारा बनाया गया भोजन पौधों में किस रूप में संचित होता है? ग्लूकोज अथवा सरल शर्करा। आगे बढ़ते हैं, वृक्षों के तने या शाखाओं से निकली हुई विशेष जड़ें किस नाम से जानी जाती हैं? अवस्तंभ जड़। अगला प्रश्न है, किसी जगह के फ्लोरा और फौना सूचित करते हैं पेड़ पौधे और जंतुओं को, फ्लोरा एंड फौना। आगे बढ़ते हैं, निम्न में से कुनैन दवा प्राप्त होती है? सिनकोना के प्लांट से कुनैन दवा प्राप्त होती है। भारत में फलों के अंतर्गत सर्वाधिक क्षेत्र है आम का, आम का पेड़ सबसे ज्यादा पाया जाता है भारत में। आगे बढ़ते हैं, नेपेंथिस एक ऐसा पौधा है जो मेढकों, कीड़े मकोड़ों और चूहे जैसे छोटे जीवों को अपने अंदर फंसाकर खा जाता है। हमारे देश में यह पौधा कहाँ पाया जाता है? तो ये मेघालय में पाया जाता है। एक बार फिर से देखिए, नेपेंथिस, नेपेंथिस एक ऐसा पौधा है वो मेघालय में पाया जाता है, नेपेंथिस। आगे बढ़ते हैं, पंखुड़ियों के अंदर फूल के बीच में कुछ पतली पाउडर जैसी रचनाएं दिखाई देती हैं, उन्हें क्या कहते हैं? पराग। फूलों के बीच में पराग, पंखुड़ियों के अंदर पराग पाया जाता है। आगे बढ़ते हैं, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में हरे पौधे द्वारा बाहर निकलने वाली गैस क्या कहलाती है? ऑक्सीजन।
लौंग और केसर पौधे के किस भाग से प्राप्त होते हैं? फूल से। बीटी कपास है एक ट्रांसजेनिक पौधा, बहुत बार पूछा गया है। पौधों में जल का अधिग्रहण किसके द्वारा होता है? जाइलम के द्वारा। चरने वाले पशु वनस्पति को कैसे बदलते हैं? बीज प्रकीर्णन द्वारा। आगे बढ़ते हैं। पौधों में अर्धसूत्री विभाजन होता है पराग कणों में। मछली का तेल व सूर्य का प्रकाश दांतों व हड्डियों को मजबूत बनाने वाले कौन से विटामिन के प्रमुख कारक हैं? तो ये प्रमुख कारक हैं विटामिन डी के। लीवर में भविष्य के लिए कौन सा विटामिन भंडारित होता है? Vitamin A. दालों में किसकी अधिकता होती है? प्रोटीन की। फलों का सेवन किन अवयवों की प्राप्ति के लिए किया जाता है? विटामिन के लिए। मिड डे मील की शुरुआत कब हुई? उन्नीस सौ पंचानवे। भोजन पकाने की सर्वोत्तम विधि कौन सी है? भाप में पकाना। भोजन पकाने की सर्वोत्तम विधि भाप में पकाना। अगला प्रश्न देखिए, उबालने से भोजन सुपाच्य तो हो जाता है लेकिन सुरक्षित नहीं रहता। भोजन पकाने का एक ढंग भूनने का विकसित रूप है सेकना। शहद में क्या क्या होता है? शर्करा और एंजाइम। अगला प्रश्न है, भोजन में मसालों का प्रयोग क्यों किया जाता है? स्वादिष्ट बनाने के लिए और सुपाच्य बनाने के लिए। अवतल दर्पण के अत्यंत निकट जब बिंब को रखते हैं तो प्रतिबिंब बनता है, आभासी, सीधा एवं अवधृत। ठीक है, आभासी, सीधा और अवर्धित। बागवानी के लिए कौन से प्रकार का उर्वरक उपयोगी होता है? वर्मी कंपोस्ट बागवानी के लिए। राजस्थान स्टेट केमिकल वर्क्स कहाँ स्थित है? डीडवाना में। बिहार राज्य में लीची के उत्पादन में कौन सा जिला अग्रणी है? मुजफ्फरपुर। धातु में प्रस्तर किसे कहा जाता है? अयस्क को। मधुबनी चित्रों को बनाने के लिए चित्रकारों द्वारा उपयोग में लिए जाने वाले रंग होते हैं, किसके बने होते हैं? पीसे हुए चावल के रंगीन घोल से। ठीक है, एक ही तरह की फसल बार बार उगाने और बहुत से रसायनों के उपयोग करने से जो मृदा होती, जो भूमि होती, वो क्या हो जाती है? बंजर हो जाती, एक ही फसल को बार बार उगाने से। इसीलिए फसल को बार बार बदलते रहना चाहिए। भारत में कृषि को प्रभावित करने वाले मौसम का सबसे महत्वपूर्ण तत्व है वृष्टि। सिल्वीकल्चर किससे संबंधित है? वन एवं वन्य उत्पाद से। झूम खेती कहाँ होती है? मेघालय में। हमारे देश में कौन सा ठंडा रेगिस्तान? लद्दाख, जो कि जम्मू कश्मीर में है। हमारे देश में सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? एन एच सेवन। हमारे देश में आवागमन के लिए सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित राजमार्ग है मनाली लेह राजमार्ग, सबसे ऊंचाई पर स्थित है। भारत की पहली ट्रेन कहाँ से कहाँ चलाई थी? मुंबई से थाने तक चौंतीस किलोमीटर। रेल परिवहन के लिए सबसे लंबा प्लेटफॉर्म कहाँ स्थित है? गोरखपुर, उत्तर प्रदेश में। भारत में मेट्रो रेल की शुरुआत कहाँ हुई? कोलकाता में उन्नीस सौ चौरासी। कोंकण रेलवे है रोहा से मंगलुरु तक, ये कोंकण रेलवे परियोजना है एक। मेट्रो का प्राचीनतम नेटवर्क भारत में कहाँ पर स्थापित किया गया था? कोलकाता में।
मेट्रो सर्वप्रथम कोलकाता में ही चलाई गई थी। पर्वतीय क्षेत्रों में रेल परिवहन के लिए कौन सा गेज प्रयोग किया जाता है? नैरो गेज। याद रखिएगा, पर्वतीय क्षेत्रों में रेलों, रेल के परिवहन के लिए नैरो गेज का इस्तेमाल किया जाता है। आज का आखिरी क्वेश्चन है, विश्व में सबसे लंबा रेल मार्ग कौन सा है? ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग। दोस्तों ये थे आज के 50 क्वेश्चंस और इसके बाद मैं दूसरा इसका पार्ट टू अपलोड करने वाला हूँ, तो प्लीज़ वीडियो मिस मत कीजिएगा। आज का जो प्रश्न है जिसका आपको उत्तर देना है, एपीकल्चर किससे संबंधित है, इसका वीडियो, इस क्वेश्चन का उत्तर आप नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दे दीजिए। और इन 50 क्वेश्चन में आपको कितने आते थे प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। आप लोग कमेंट जरूर किया कीजिए, इससे क्या होता है कि मैं और वीडियो बनाने की इच्छा मेरी होती है। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे के निशान जरूर दबाएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।